हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? ये फ्रेंच फ्राइज़ देखिए मैंने बना दिया है, विहान का टिफ़िन हो गया है तैयार। विहान को मैंने रेडी कर दिया था क्योंकि मेरे को भेजना था विहान को स्कूल और इतनी ज़्यादा धुंध पड़ने लग गई है ना आज तो पता ही नहीं एक ही दम से सुबह सुबह दो तीन घंटे से इतनी धुंध है मतलब इतनी ज़्यादा ठंड एक ही दिन में, जैसे होता नहीं मतलब टेम्परेचर ऐसे हो गया है, इतना ठंडा ठंडा सा मौसम हो गया है। तो बच्चे को अभी इसीलिए मैंने देखो ये पहना दी है विंटर्स वाली स्कूल की यूनिफॉर्म। और प्रॉपर खाना देखो मैंने घर पे बना रखा है प्रॉपर सब्जी रोटी, लेकिन वो विहान नहीं खाएगा, टिफ़िन में दूँगी ऐसे कि ऐसी वापस उठा के ले आएगा, इसीलिए मैंने फ्रेंच फ्राइज़ बना के दिए थे। और ये देखो जी मम्मी अपना नाश्ता कर रहे हैं। नाश्ते में मम्मी ले रहे हैं चाय, चाय के साथ ये मम्मी का फेवरेट अचार है और साथ में मम्मी का प्यारा सा बढ़िया सा यमी टेस्टी टेस्टी सा पराठा। तो आप लोग भी खा लीजिए। तो यहाँ पर मेरा तेल हो गया है गरम, इसमें मैं पहले ऐड करूँगी।
ये मैंने उबाले थे इनके बना लेते
किस चीज़ की?
ये मैंने आलू उबाले इनके बना लेना था।
हाँ इन्हीं की बना रही, इन्हीं की बना रही हूँ ये।
ये तो आलू सब्ज़ी सी बना ले।
हाँ सब्जी सी बना रही हूँ। ठीक लग गया यार। तो ये आलू बनके तैयार हो गए हैं। तो ये मेरा खाना है, इसमें ये दही है, साथ में आलू फ्राई है, दही आलू खाऊंगी मैं नाश्ते में। सुबह नाश्ता करने के बाद मैं आ गई थी रसोई में और मैं जल्दी जल्दी से अपने सारे रसोई के बर्तन धो देती हूँ। मौसम ठंडा हो गया तो पानी भी देखो एकदम ठंडा ठंडा चिल्ड आता है, अ, बिल्कुल ही बर्फ़ जैसा पानी आने लग गया है नलके में से अभी से ही। तो फटाफट नहीं, लेकिन देखो काम तो करना ही है। और बाहर अंदर गर्मी लगती है, मौसम भी ऐसा है कि बाहर निकलो तो ठंड है और अंदर गर्मी है अच्छी वाली लगती है। मतलब मैं देखने को समझ नहीं आता मौसम कैसा हो रखा है इस टाइम कि आज तो ऐसा मौसम था, अंदर तो घर में मैंने पंखा चला रखा क्योंकि मच्छर इतने ज़्यादा है ना, ये टाइम ऐसा है कि मच्छर तो हैं, डेंगू के मच्छर हैं, तो पंखा भी चलाना पड़ता है और कंबल भी ओढ़ना पड़ता है, और बाहर निकलो तो ठंड भी लगती है, सर्दी भी है, धुंध भी पड़ रही है, तो ऐसा ही मौसम है। तो अच्छा, आप लोगों के कल काफ़ी सारे कमेंट्स आए, thank you, आपने मेरी वीडियो पे इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स किए। अच्छा, एक बात आप लोग, एक बात आप लोग जो मुझसे कल कमेंट आया था उसका मैं बोलना जवाब देना चाहूँगी कि देखिए ऐसा है, जो मेरी मदर है उनके पाँव में फ्रैक्चर हुआ है और वो शुगर के पेशेंट है। तो शुगर में क्या होता है ना कि पैर में लगी हुई कोई भी घाव होता है ना जल्दी से भरता नहीं है, तो उसे भी टाइम लगता है चोट में। और उनको देखो अब वो प्रॉब्लम में है, ट्रबल में है, अभी उनके पाँव में इतनी चोट लग गई है तो उनको इस टाइम बेड रेस्ट की ज़रूरत है, उनको आराम करना है। हाँ वो इतना है कि जैसे थोड़ा बहुत जैसे मान लो उनको ऐसा बाथरूम वॉशरूम जाना हो तो वो चले जाते हैं उठ के, ऐसे थोड़ा बहुत जैसे खड़े होके मान लो कभी उनका मन हुआ जैसे खाना खाने का या कोई सब्जी अगर उनका मन हुआ बनाने का, छोटा मोटा ऐसे काम कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा मतलब ये लगा लो कि चौबीस में से उनको बाईस घंटे या चौबीस में से तेईस घंटे उनको सिर्फ बेड पर लेटना ही होता है। हाँ, आधा एक घंटा थोड़ी बहुत माइनर थोड़ी बहुत हल्की फुल्की एक्टिविटी वो कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं। बाकी सारा काम अब मैं करूँगी। अभी देखो मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकती हूँ, मुझे बिल्कुल बीमार नहीं होना है, अपना खुद का ध्यान भी रखना है, क्योंकि मेरे ऊपर देखो मैं आ, कहते हैं ना कि अपना बच्चा भी संभालना है और माँ को भी संभालना है, माँ की भी टेक केयर करनी है मुझे और बच्चे की भी। अगर मैं बीमार पड़ गई तो कैसे चलेगा, बिल्कुल भी नहीं चलेगा ना। तो इसीलिए देखो मुझे पूरा काम टाइम से करना होता है। हो सकता है मेरी वीडियो भी थोड़ा सा लेट हो जाए, टाइम से ना पहुंच पाए, क्योंकि मेरे को ना उस मतलब ऐसा होता है। देखो पहले जैसे मैं और विहान खाली हम दोनों रह रहे थे, तो हमारा क्या होता है कि विहान को तो जैसे मैंने टिफ़िन में दे दिया, फ्रेंच फ्राइज़ खाने में दे दिया जो भी उसको खाना था। मैं बारह एक बजा देती थी खाना खाने में खुद। मैं पहले ना वीडियो की एडिटिंग करने बैठ जाती थी सुबह सुबह। मैं सोचती थी चल बाद में बनाऊंगी अपने लिए रोटी सब्जी बना के रख लेती थी आटा गूंद के, पहले मैं वीडियो का वीडियो भेज देती हूँ। लेकिन अभी क्या है ना कि अब मैं मेरे साथ ऐसा है कि जैसे अभी अभी बताती हूँ मैं आपको, अभी पहले मैं अभी सवा दस हो रहे थे शायद, हाँ सवा दस, तो मैं पहले गई, मैंने सब्जी बना रखी थी, पहले मम्मी के लिए रोटी बनाई, उनको उनको खाना दे के प्रॉपर, फिर उसके बाद मैं आई हूँ बैठ के, करीबन अभी टाइम हो चुका है मतलब लगभग अच्छा खासा साढ़े दस हो रहे होंगे, दस पैंतीस दस चालीस ऐसे। तो फिर मैं बैठी हूँ वीडियो की एडिटिंग करने के लिए कि नहीं अब मैं वीडियो भेजूँगी, क्योंकि देखो शुगर के जो पेशेंट होते हैं ना उनको टाइम से खाना मिलना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर वो नहीं खाएंगे तो उनकी शुगर लेवल में मतलब कहते हैं नहीं कि शुगर शुगर डाउन भी हो सकती है। तो उनको जैसे तीन चार टाइम जब भी वो खाना खाते हैं ना तो उनको, और शुगर के पेशेंट को देखो भूख भी ज़्यादा लगती है, तो इसीलिए देखो प्रॉपर उनके हिसाब से देखो देखना पड़ता है। जैसे अब शुगर के पेशेंट के जैसे मतलब कहने का मतलब ये है कि अब जैसे मैं पहले चावल चावल कितना चावल बनाती रहती थी, नमकीन चावल, लेकिन अब मुझे पता है कि देखो उनको इतना चावल नहीं खाना है, तो फिर मैं रोटी बनाती हूँ। फिर मैं रोटी बनाती हूँ तो फिर मैं सोचती हूँ कि चल छोड़ ना, क्या चावल बनाने, स्पेशल क्या अलग बनाऊँगी, रोटियाँ बना रखी, आटा गूंद रखा है तो तू भी दो रोटी खा ले, विहान को भी रोटी खिला ले। तो इस तरीके से देखो क्या होता है ना, खाना वाना जो भी है हमें थोड़ा सा ध्यान करना पड़ता है कि ना ये चीज़ नहीं खानी। अब जैसे मैं आपको ही पता है मेरे घर में आलू आलू बहुत ज़्यादा बनता था, लेकिन अब मुझे पता है नहीं आलू नहीं कम बनाना है, घिया की सब्ज़ी बनाओ, हरी सब्जियां ज़्यादा बनाओ, क्योंकि मम्मी के लिए हरी सब्जियां ज़्यादा अच्छी हैं, तो मैं वो ही लेकर आती हूँ, घिया ले आती हूँ, और भी जो हरी सब्जियाँ हैं तोरी ले आऊँगी जो उनकी पसंद को उनका जो पसंद होती है, दालें बना लेती हूँ। तो कल तो देखिए मैं इतनी ज़्यादा बिज़ी थी ना, मैं मेरे चक्कर ही ख़त्म नहीं हो रहे थे। दो बार तो मैं हॉस्पिटल गई हूँ, वहाँ बैठ के आई हूँ, एक घंटा मैंने ख़राब किया। एक्चुअली पहले गई हॉस्पिटल तो डॉक्टर वहाँ पे हॉस्पिटल वाले स्टाफ ने बोल दिया कि डॉक्टर जो है लंच पे गए हुए हैं तो अभी आ जाएंगे। तो फिर मैं वहाँ बैठी रही, तो पता चला कि लंच ब्रेक लंबा है, तो मैंने फिर वापस घर आ गई। मैंने कहा चल कोई नहीं, मैं दो बजे जाऊँगी लंच ब्रेक ख़त्म होने के बाद डॉक्टर से मिलने, मम्मी की रिपोर्ट्स लेके जाना था मुझे, उनकी दवाइयाँ लानी थी, दिखानी थी ना।
तो फिर डॉक्टर फिर बाद में दोपहर को गई मैं दोबारा से तो फिर बोलते कि हॉस्पिटल वाले डॉक्टर व स्टाफ की डॉक्टर छुट्टी पे है, कल आ जाना। तो फिर मैं कहा, चलो फिर मैं कल आऊँगी। तो दो चक्कर मेरे लग गए और पीछे से हुआ क्या कि मेरा बेटा विहान ना मेरे को ढूंढता ढूंढता घर से निकल गया। मीन्स मैंने क्या हुआ कि मैंने मम्मी बैठे थे जैसे यहाँ इस रूम में तो मैंने मम्मी को बोला कि मम्मी मैं ना विहान को लेके नहीं जा रही अपने साथ, यहीं पे खेल रहा है तो आप देख लेना थोड़ा सा। तो मम्मी बोलते कि ठीक है मैं देख लूँगी, तू चली जा। तो हुआ क्या कि वही मिस मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है ना तो मैं, मम्मी अंदर बैठे थे, फिर मेरी भी गलती थी कि मैंने सोचा कि मम्मी बाहर जैसे फोल्डिंग पे लेटे रहते हैं तो वो थोड़ा बहुत देखते रहेंगे विहान को, बट उनके तो पाँव में फ्रैक्चर है, चोट लगी हुई है। तो उन उनसे कहाँ इतना उठा बैठा जाता है। तो वो जैसे आगे वाले इस रूम में लेटे हुए थे तो वो मुझे बोलते हैं मतलब उनको ये लगा वो बाहर बैठे ही नहीं, वो अंदर ही बैठे रहे। तो उनको फिर लेकिन कुदरती क्या हुआ कि डॉक्टर छुट्टी पे थे तो मैं वापस बस आई गई, आना जाना किया और मैंने देखा मेरा बेटा विहान कॉम्प्लेक्स में खड़ा है, कॉम्प्लेक्स में की दुकानों पे अकेला भाग गया वहाँ तक। तो फिर मैंने वहाँ से उसको फिर बाइक पे आते हुए उसको लेके वापस घर की तरफ आई। तो फिर मम्मी वहाँ पे लेटे हुए थे, तो फिर यहाँ पे गड़बड़ हो गई। तो मेरे को वो चीज़ ये है ना कि मेरे को ये लगा कि मम्मी देख लेंगे विहान को, मैं चली जाती हूँ, क्योंकि क्या बार बार विहान को बाइक पे लेके जाना, क्योंकि रोड भी इतनी मतलब आपको ही पता है ट्रैफिक जैम इतना होता है, ट्रैफिक जैम भी नहीं मतलब ट्रैफिक इतना होता है, रोड वगैरह क्रॉस करनी होती है तो थोड़ा डर लगता है। मेरे को लगा कम लेके जाऊँगी बच्चे को, घर पे ही रहे ज़्यादा बेटर है ना, क्योंकि सड़क पे हम निकलते हैं देखो वाहन लेके बाइक लेके तो हम खुद सुरक्षित नहीं होते कहीं ना कहीं, देखो इतना एक्सीडेंट वगैरह के केसेस होते हैं, तो मैं बच्चे को लेके क्यों बार बार जाऊँ बाहर। तो मैंने सोचा चलो मम्मी के भरोसे छोड़ देती हूँ। फिर मम्मी बोलते कि तू मुझे अंदर ही दे जाती विहान को, वो बाहर था तो वो वो फिर मैंने पूछा विहान आप बाहर क्यों गए, तो वो बोलता कि मम्मी एक्चुअली क्या है ना कि मेरे को आना आपके साथ जाना था हॉस्पिटल, आप मुझे लेके नहीं गए इसलिए मैं आपके पीछे पीछे चला गया, मैं आपको ढूंढ रहा था। तो उसके बाद फिर मेरे को रियलाइज़ हुआ कि नहीं अब तो कभी भी नहीं, विहान को जहाँ जाना है अपने साथ ही लेकर जाऊँगी। तो वो ही बात है ना कि ना मेरे को भी थोड़ा सा अभी ये लगा कि नहीं मैं यहाँ पे ही आई थी, ज़्यादा दूर भी नहीं थी। वैसे तो बच्चे को साथ ही लेके आती हूँ मैं हमेशा हॉस्पिटल में भी कि विहान को अपने साथ ही रखती हूँ, बट पता नहीं कल मेरे को कुदरती ऐसे हुआ कि चल कोई नहीं मम्मी देख लेंगी। फिर मेरे को खुद को ही रियलाइज़ हुआ कि मम्मी अभी ऐसी सिचुएशन में ही नहीं है कि वो विहान को देख पाएँ। तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। तो आज मैंने एक्चुअली बस पता नहीं क्यों वैसे <laughs> मैंने सूट ना पहले भी, अभी दो तीन दिन पहले भी पहना था ना, तो वॉश था, धुला हुआ था, तो आज मैंने क्योंकि ये पूरी बाजू का है ना, इतनी स्लीव का है, तो थोड़ा ठंडा ठंडा सा मौसम हो गया है, तो मैंने फिर यही वाला आज सूट पहन लिया दोबारा से। मैंने कहा चल ठीक है आज और पहन लेते हैं, फिर रख दूँगी।
तो बस मैं यही कह रही थी कि ना ऐसा ना फ़र्स्ट टाइम नहीं हुआ, एक से भी पहले एक दो बार हुआ है कि मैं जैसे बोल गई मम्मी को कि मम्मी आप देख लेना विहान को, और मम्मी को लगा कि मैं ले गई विहान को अपने साथ बाइक पे, क्योंकि मम्मी को विहान दिखा नहीं, वो उन्होंने देखा होगा, देखा बच्चा तो यहाँ है ही नहीं बाहर। तो हुआ क्या कि वो मेरी बाइक, मैं जैसे ही बाइक लेके निकली हूँ वो मेरे पीछे पीछे भाग गया कि मम्मी मम्मी को ढूंढता ढूंढता, और वहाँ निकल गया जो मेन रोड है इधर वाली। चलो वो तो कुदरती हमारी सोसाइटी है, ये बंद है, बाहर का ट्रैफिक नहीं आता हमारी सोसाइटी में, कि कहते हैं ना कि ट्रक बस नहीं चलती हमारे यहाँ पे, बस जो हमारे यहाँ सोसाइटी के लोग हैं बस वो ही अपना टू व्हीलर या फोर व्हीलर चलाते हैं। लेकिन फिर भी यार छोटा इतना है ना, चार साल का ही है, रोड वगैरह क्रॉस करनी आती नहीं है मेरे बच्चे को, कुछ भी हो जाए डर तो लगता ही है ना। तो उसके बाद फिर मैंने बहन को बैठा के प्यार से समझाया, तो मुझे इतना समझ में आ गया दोबारा भी ऐसा कर सकता है मेरा बेटा। आज के बाद बस तेरी गलती जो वो है, मिस्टेक जो रही, क्योंकि वैसे ही नहीं जाता, मतलब वैसे खेलता रहता था, मतलब जैसे अपना खिलौनों के साथ यहीं बैठा कि मैंने कहा चल मंजा बिछा रखा है, मम्मी बैठी रहेंगी बाहर फोल्डिंग पे, विहान को देखती रहेंगी, धूप में बैठा खेलता रहेगा अपने खिलौनों के साथ। वो मम्मी अंदर ही बैठे रहे, वो बाहर निकले ही नहीं, क्योंकि उनका उन, उनसे उठा ही नहीं गया, उनके तो भाई पाँव में चोट लगी हुई है। तो मम्मी बोलती तू अंदर ही बंद करके चली जाया कर। फिर मैंने कहा हाँ ये ठीक है, अगर कल को अगर विहान बोलते मेरे को ना मेरे से भागा थोड़ी जाएगा इसके पीछे पीछे, मैंने कहा ये बात भी ठीक है भाई, मम्मी के तो पाँव में फ्रैक्चर हो रहा है, अब ये तो भाग जाए, अब मम्मी कहाँ इसके पीछे भागेगी लेने के लिए। तो मैंने कहा कि ना उसके बाद कि अगर इसको मेरे को मम्मी के भरोसे छोड़ना भी है ना घर पे, तो अब से मैंने यही सोचा है कि ना मैं ना जैसे जो मेन गेट है ना, जो हमारा जो बाहर वाला जो गेट है, उस पर ताला लगा के चाबी लेके चली जाया करूँगी, क्योंकि वहाँ से तो फिर ही निकल नहीं पाएगा बाहर, थोड़ा सा और ध्यान देना पड़ेगा। ये कर ये करता नहीं था ऐसी हरकत विहान ने, कई महीने हो गए कभी ऐसे किया नहीं, कल ही पता नहीं क्या। बस चलो भगवान की दया से बस ये है कि कल कुदरती देखो डॉक्टर छुट्टी पे थे तो मैं वापस वापस उसी वक्त हो गई, मैं गई आई। अगर मुझे वहाँ वेटिंग करनी पड़ जाती तो मेरे लिए कितनी सिरदर्दी हो जाती विहान के लिए। वैसे तो मैं हमने सिक्योरिटी वगैरह को यहाँ पे बोल रखा है कि बच्चा बाहर ना जाए इधर उधर, लेकिन इसका दिमाग कल ये था कि मेरे को हॉस्पिटल जाना है और इसको हॉस्पिटल का भी पता है। दिक्कत ये थी मैं जिस हॉस्पिटल में गई हूँ ना सेक्टर एक चार वाले, इसको पूरा रास्ता पता है वहाँ का, क्योंकि मेरे साथ बीस पच्चीस बार जा चुका है उस हॉस्पिटल में। तो अगर इसका जैसे बच्चा बुद्धि है, इसका तो दिमाग चलो ये कॉम्प्लेक्स तक ही गया था, वहीं पे मेरे को दिख गया, मतलब वहाँ उसी रोड पे जाता हुआ, वापिस ही आते हुए मैं इसको उठा के ले आई वापसी में। बट इसको अगर मैं नहीं आती वापस तो ये तो निकल लिया था भाई, आगे निकल लेता, आगे भी रोड थी कितनी, देखो ट्रैफिक चलता है। तो उसके बाद से अब तो भाई बिल्कुल भी है कि बस मुझे अपने बच्चे को कहीं भी जाना है मार्केट बाजार, मैं सोचती हूँ कि यार मेरे को खुद अपना एक डर सा लगता है, क्योंकि हमारे घर में तो देखो हो गया इतना बड़ा हादसा, उसके बाद से कि यार कहीं कुछ ना हो जाए तो उस तरीके से मैं डरती हूँ। इसीलिए मेरे को ये लगता है कि नहीं, विहान घर पे ही रहे ज़्यादा बेटर है, क्योंकि मैं बार बार इसको हर जगह बाज़ार ले लेके घूमती हूँ तो उसका मुझे थोड़ा डर लगता है कि मैं कहा मैं अपनी ज़िंदगी के साथ तो रिस्क ले सकती हूँ, बच्चे की ज़िंदगी से कैसे लूँ? तो इसीलिए मैं सोचती हूँ, मैं कई बार जैसे बच्चे को जैसे छोड़ दूँ यहीं, है ना? तो इस तरीके से। बट फिर भी थोड़ा सा आगे से मैं ना मतलब अपने, या तो अपने साथ ही लेके जाया करूँगी विहान को आना जाना, क्योंकि इसको आदत हो रही है मेरे साथ जाने की। या पता है मम्मी ने मेरे को ये बोला फिर कि तू जब स्कूल में हो ना विहान, तब तब चल, तब कर लिया कर, जो भी बाहर के काम है ना, जब विहान स्कूल में हो, तीन चार घंटे के लिए जब स्कूल होता है ना, जो भी काम है बाहर के तब निपटा लिया कर, फिर ना तो बच्चे को साथ लेके जाने की झंझट की तू शाम को जा रही है, या फिर विहान जब ट्यूशन पे हो तब चली जाया कर, बाजार के काम निपटा लिया कर, ना इसको साथ लेके जाना ना घर पे छोड़ना। मैंने कहा ये ठीक रहेगा। तो चलिए जी, आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना खूब सारा ध्यान रखिए। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye, take care.